प्रित्मिक रोशन के फांस अब उनकी सूपर हीव फ्लिक क्रिश फोर्ट से जुड़ी नई और बड़ी अपडेट्स जानने के लिए बेहद उत्ताबले हो चुकी हाली में हमने आपको बताया था कि राकेश रोशन ने इस फिल्म में 14 अड़वानी फोकास करने का मन बनाया ह मगर अब क्रिश फोर्ट से जुड़ी तीन ऐसी बड़ी अपडेट्स सामने आ रही है जो बेहद ही इंट्रस्टिंग और अमेजिंग है नबर वान सभी पार्ट से महंगी होगी क्रिश फोर्ट जी हाँ खबर है कि क्रिश फोर्ट राकिश रॉशन की कोई मिल गया और क्रिश फ्रेंचाइस की बाग होगी क्यों सुपर हेरो फिल्म में वी एफेक्स और ग्राफिक्स का भर भर के इस्तिमाल होता है लेहाजा इस बार क्रिश 4 में VFX और ग्राफिक्स का लेवल भी बहुत हाई होने वारा है खास बाद यह है कि क्रिश 4 को बड़े स्केल पर जबलब किया जा रहा है जिसके चलते VFX के काम के लिए शारुठान की कंपनी रेट चिली से बाद भी चल रही है और क्योंकि इस बार आपको एक रिट्टिक नहीं बलकी स्क्रीन पर चार चार रिट्टिक देखने वाले है इसलिए क्रिश 4 में VFX का लेबल इतना ज्यादा हाई होगा कि ये फिल्म बहुत बड़े बजट में बनने वाली है और यही है हमारी दूसरी अपडेट जी हाँ पार्ट 4 में अब रिट्टिक भी चार कैरेक्टर्स निबाते नज़र आएंगे और खबरे हैं कि इस बार फिल्म में बिलन का किरदार भी रितने खीले बाते नज़र आने वाले हैं और इसी के साथ फिल्म में फीमिल सूपर हीरो की भी इंट्री होगी और जी हाँ क्रिश की किसी भी फ्रिंचाइस में नहीं हुआ है जादू, रोहित और क्रिश का मिलन होने माला है दर असल फिल्म की कहानी को दिल्चस्त बनाने के लिए राकेश वर्शन कुछ दिल्चस्ट ट्विस्ट कहानी में फिर ओने वाले हैं इनमें से एक क्रिश के पिता रोहित महरा की वापसी बताई जा रही है आपको बता देंगे क्रिश शीरीज की चौती फिल्म में रित्य का किरदार क्रिशना यानी क्रिश अपने पिता रोहित महरा को वापस लाने के लिए टाइम ट्रेवल कर सकता है और क्रिश के एलियन दोस जादू की भी वापसी होगी और क्योंकि जादू से संपर्थ करने के लिए रोहित का होना ज़रूरी है लेहाजा फिल्म में रोहित का केदार भी वापस लाया जाएगा बन लाहिर है कि इस बार क्रिश फोर्ट वागई में सबसे ज्यादा ग्रांड और अलग उने वाली है और क्रिश फोर्ट से जितक कुछ ऐसा करते नजर आएंगे जिसे देखते होंगे फैंस ता उम इस फिल्म को दूज़ने पाएंगे पौर्ट से जिसे जिसे जोसें फिल्म रबियों सॉंग इस बार इस बार में आएंगे